तो हेलो बाई मैं हुआ लेदो और आज अपने पास खड़ी है भाई पंच टाटा की पंच यह ऐसी गाड़ी है टाटा की तरफ से पहले तो चाबी कुछ इस तरह की मिलते इसकी लॉक अब आज नहीं करती है अन्लॉक और यह फोलो मी हैड लेंप बलगी है आप देशकते हो सब्सक्राइब करें तो यह काम करें अपना यह पंच टाटा की जब से लॉंच हुए ना तब से और अब तक कम से कम इसको हो चुक है आठ महीने उपार हो चुक हैं इसको बिक्ते बिक्ते मार्केट में और हमें इसा बाई नुमबर टैन पर नमर टॉपमर्ट लिस्ट में हमें साती है कभी यह नमर पर कभी यह वैसे फीचर्स नहीं है गाड़ी में ऐसा कुछ नहीं बाई ओल मोस्ट जो चाहिए न इंसान को गाड़ी में बैठते हुए क्या मुझे गाड़ी में एसी चाहिए यह आपको मतलब मैनुल में चाहिए आपको वाइबरेसिं कम चाहिए आपको इंजने परफॉमेंस अची चाहिए देखने में यह मात्र 5 से 6 लाग से चाहिए और इतनी बड़ी और इतनी प्यारी गाड़ी बहुत गजब की टाटा में उस मास सोच रहें कि सब गाड़ियों को अच्छे उड़ानी है ठीक है एं फ्रेंट में आपको यहां पर अच्छे हें इसकी जो असब सेब और सामने जो एरो पैटन देखो एरो पैटन जड़ान बहुत भैतरी निगा देखने में श्ञिंगल उनित परफ काई समें और फॉग लेंप इसमें आती नहीं नीचे वाले मॉडल यह इसमें फॉग लेंप ले आती है और यहाँ से हवा के लिए इसमें जिगा दिये ताकि यहां से हवा जाती रहे ठीक है तो यह चीट तो इसकी फ्रेंट की ऐसी कुछ देखने मोलमोस्ट बड़े लगती है सबसे गंदी चीट की लगते है होरन यहां पर चमकता है यार होरन तो दो लगा जाते है इसको ढखता जेते कम सकम और फ्रेंट से भाई कुछ इस तरह की दे देखती है ग्रिल नीचे आप देखती रहे तो इसनी रोड़ पर पंच डोल ले सा बहुत ज्यादा ठीक है और भाई बॉनिट का जो डिजाइन है वह ओल्मोस्ट अच्छा है ऐसा नेवेकर नहीं अच्छा डिजाइन है और बिल्ट क्वालिट कैसी है भाई मतलब ठीक है प्लास्टिक की बिल्ट क्वालिटी से शिकायत नहीं आए आपको और सायद सिकायत ना है ग्राउंड क्लेंस से भी क्यों ग्राउंड क्लेंस जो मिलता है वह आपकी स्क्रीन पाज जाएगा बहुत उची है बाई मतलब यार देखो से कितने उची दिए नीचे से बहुत प्रोफाइल किया है एक सो पिचल से सतर आर पंदर पंदर इंची को टैर है ओल्मोस्ट बहतरी नहीं है ठीक है और पे ही इंडिकेटर आते हैं इसके पर और तो साइड में कुछ ऐसा खास है नहीं हाँ दूसरी बात ओर टाटा ने यह ठक्या कि वह यह जो खुलने के लिए हाँ पर दे रहा है इसमें ठीक है अभी लॉक है तो खुलेगी नहीं अनलॉक करूं खुल गया तो यह चीज़ अच्छी दिए टाटा ने ठीक है वील सबसे पहले बात करूं है कि जो हमारी यह एडलाइट पीछ वाली रियर लाइट यूनिट है टेलाइट वह डिजाइन काफी अच्छा दिया है यहां पर इंडिकेटर है यहां पर बैक लाइट है नहीं यह मतलब ऑल वील जो डलत रहती रहती लाइट वह है यह बैक सब्सक्राइब काफी जिग्या भाई बूटी स्पेस में भी बहत्री नहीं मतलब जिग्या में गाड़ी में और हां देखो यार हंडर कहां दिया पकड़ने के लिए चलो बड़ी चीज दिए जिसको जरुत हो पकड़ो जिसको जरुत नहीं है वह अपना बेसर यहां से करो सब्सक्राइब को परसे नीचे सायसे और साइड प्रॉफल सेम वह है अब चलते हैं पहले बैठेंगे अंदर पैसिंजर के तरफ अब लोग हो ऑटोमेटर की अनलोग हो जो भई पीछे वाले डॉर पेनल को चिस्तर का भाई पावर विंडो है और टूटर देखो भाई और थाइस सपोर्टर काफी सारा है थाइस सपोर्टर को कमी नहीं है और फिर की मतलब 90 देखो कितने खुलती है नाइंटी डिग्री अंगल तक खुलती है कम खिड़ी इसकी बहुत खुलती है अब यह देखें कि बार इस तरफ से बोतल होल्टर देखो श्मीदिया एक लिटरी सब्सक्राइब और अमरेला होल्टर होल्टर है यह यह एमरेला होल्टरी बेजिंग इस परी ठीक है कुछ च्छोट मोटर समान हो रख लो हैं पर ट्वीटर है स्पीकर है यह तो सेम डोर पर वह वैसा यह सेम जैस पेल पीछ वाल अपल तब चलिए बढ़ अब बैठते हैं इसके फ्रिंट में क्यों फ्रैंट डौर पैनल इस तरह एक है कुछ यह सोफ्ट टंछ में है ने सोफटेश में सोप्लास्टिक में है यह यह दिसैन दी प्लास्टिक में अची चीजा यह यह सब ब्लास्टिक में और में cuánt później मिलते है ठिक है ओट डाउन आत यह त्टیक है य बिल्ड को देख बोज्व मतना और करते हैं गाड़े को गाड़े हमारे जादे चली हुई नहीं है गाड़े हमारे कम चली हुई है मात्र इसमें ट्रिप आ रही है ट्रिप हटाओं पहले से सब्सक्राइब करते हैं मतना साइलेंट कैबिन है कुछ बूज्व हुई मत भाई और एसी के सब कंट्रोल आपको यहां पर दियें फैन कंट्रोल दियें आपको सब यह दिखाई देता है आपको टेंप्रेशर यहां पर है एसी ओन ओन और ऑफ और एसी फैन बढ़ाना है तो आपको यहां पर ऐसी का बलोर कैसा आप सुन सकते हैं अब बहुत अच्छा रही है तो और इसको भूण कर दें यहां पर एक यूएस भी मोड वो दिया एक झाल ठीक है अब 12 वोट को सॉकिट दिया एंट सॉकिट और अब कुछ इसके कंट्रोल म्यूजिक के कंट्रोल यहा यहां से देते हैं यहां से देते हैं यह बहुत अच्छी बात है यहां पर रहता है कि बीच में हाथ दबाएंगे तो मतलब हैंडल अंडर कंट्रोल ना हो जाए यह यहां पर यहां पर यूनिट मिलते हैं इसमें कुछ दिये हैं थोड़े से यह दिये हैं यह मूजिक के सब्सक्राइब है और यह जो मतलब सब्सक्राइब कर दो कि अब मैं इसको थोड़ा सा पीछे जारी गाड़ी तो जाने दो पहले हाँ अब देखता हूं गाड़ी का मीटर जो है ड्रोप मारता है नहीं मारता के लिए छोड़ने पर देखो अब मतलब अपना गाड़ी ने मतलब स्मार्टली आर्पिम बढ़ा द देखो गाड़ी बिना जटके से बिना किसी प्रोलंग साथ में उठ गया राम से मतलब मुझे थी मुझे नहीं के बतलब इदने हैवी गाड़ी है और छोटे इंजन है और फिर भी मतलब इंजन अच्छे से पावर रजेस्ट कर रहा अपना पी मैनुल में आती है हमार पास जो मैनुल है और हैंड़ ब्रेक यहां पर काफी जिगे दी गई है ठीक है थाई सपोर्ट बैक सपोर्ट सब कुछ हो कि है बाई हैंडल टिल्ट है टेलिसकोप है अनली टिल्ट है इसको करते हैं थोड़ा नीचे हाँ यहां पर ठीक है क्योंकि नीचे ज्यादा बैटर लग मारत घाड़े हो यह हो शम्य सब्सक्राइब शूऑ सब्सक्राइब दूसे घर मुठाते हैं तो इसी चलिए हाँ इंजने हलकासा इस्टेगल गया हलकासा लेकिन वाइब्रेसन अंदर बिल्कुल नहीं आ बिल्कुल भी अब तीसरे घर मुठाते हूं तीसरा घर लग रहा हो तीसरा हो है ठीक है सब्सक्राइब अब गाड़े में हैं किसी ओ भाई ओ भाई मतलब अन्बिलीबल यार अन्बिलीबल इतने धांसों गाड़ी बताओ अराम सुंती से घर मोटरी बताओ यार हद दोगी बताओ मतलब रिजल्ट इवं इसलिए गाड़ी को पसंद कर रहे हैं वह जादतर लोग क्यों क्योंकि गाड़ी जो है ना गजब की है कैमरा लग रहा है पीछे बहार से लगाओ ठीक है कैमरा भी अच्छा खासा है तो देखते हैं चलो थोड़ा सा दच की वच्किम कैसी है कैसी गाड़ी नहीं है गड़ों चलती है तो गड़ों में क्या जाल देती है हमको यह कुछ भी को लमोस्ट गाड़ी एवन चल लिए देखो भाई ग्रांड क्लेंस दिक्कत था लो मत बिल्कुल कैसी टच औप ओगी कुछ नहीं भाई टच होने का मतलब ही नहीं है इस गाड़ी का बिल्कुल बिल्कुल टच जोने मतलब नहीं है वह तो जब कि यह जो अभी 20 अ जो आ रहा है ना उसमें यह गाड़ी मतलब उससे पह बाई मज़ा आगे देख किया रहा है टाटा का गुड जोब ब्लकुल बहत्री है ऐसे गाड़े टाटा काम करते हैं यह से गाड़े और यह तो वीडियो खतम हैं पर देखी पर चला के कैसी कैसी नहीं और इसकी और वीडियो का फिसरी वीडियो आएंगी तो आप जरूर करेंगा वाइब्रेशन टेस्ट गिलास रखके देखते हैं कितनी वाइब्रेशन करता है कितना नहीं ठीक है ना ओके लव यू गाईज बाई मिलता हो गली वीडियो नई टोपक की साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर जरू करें हाँ तक आयो तो ठीक है बाई